आज जानेंगे हम स्प्रिंग के बारे में। स्प्रिंग का इंजीनियरिंग में क्या महत्व है। जैसे इन स्प्रिंग को इंजीनियरिंग भाषा में बोलते हैं कि स्प्रिंग एक ऐसा डिवाइस है जो अपने ऊपर लगने वाले लोड को सहन करता है। इसका पहले हम डिफिनीशन जानते हैं, इसके बारे में और विस्तार से जानते हैं। स्प्रिंग एक इलास्टिक मेंबर है। जब हम इस पर लोड लगाते हैं तब ये डिफेक्ट हो जाता है और जब इस इलास्टिक मेंबर पर से लोड हटा दिया जाता है तब ये अपने पहले वाले ओरिजिनल शेप में वापस आ जाता है। कहने का मतलब है कि स्प्रिंग एक इलास्टिक मेंबर है। जब हम इस पर लोड लगाते हैं, कहने का मतलब देखिए एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग को आप उसको पकड़ के खींचें, उसमें तनाव बल लगाएँ, जब खींचेंगे तो तनाव ही बल ना उत्पन्न होगा। तो उस स्प्रिंग को पकड़ कर जब हम खींचेंगे तो उसका डायामीटर भी कम होगा स्प्रिंग का। तो मान लीजिए स्प्रिंग को पकड़ कर जब हम खींचेंगे, तनाव में उसमें उत्पन्न करेंगे, तो यह कह रहा है जब हम इस पर लोड लगाते हैं तब ये डिफ्लेक्ट हो जाता है। कहने का मतलब है कि स्प्रिंग को पकड़ के आपने खींचा, तनाव उत्पन्न हो गया, उसी को डिफ्लेक्ट कहा जाता है। समझ में आया? और जब इस इलास्टिक मेंबर पर से लोड हटा दिया जाता है और फिर बोल रहा है कि स्प्रिंग पर से फिर आप लोड हटा दीजिएगा, तो तब ये अपने पहले वाले ओरिजिनल शेप में फिर वापस आ जाता है। यही इसका मतलब हुआ। देखिए ये है स्प्रिंग। जैसे कहने का मतलब है कि आप ट्रेन भी देखे होंगे, ट्रेन में देखिएगा कि जो बोगी टिकी हुई है एक स्प्रिंग पे ही टिकी हुई है। इसके नीचे देखिएगा, बोगी के नीचे स्प्रिंग लगा होगा जिस पे वो बोगी टिकी होगी। स्प्रिंग वो बोगी को सहन कर रहा है ना, बोगी में उतना लोड, जितने लोग रह रहे हैं, जितना लोड लग रहा है वो स्प्रिंग ही रोक के रखा है। अब साइकिल भी देखिएगा, आप साइकिल के स्टैंड में भी, आप स्टैंड में लगा रहता है स्प्रिंग, जब स्टैंड मारते हैं तो वो साइकिल रुक जाता है ना, स्थिर खड़ा हो जाता है कि नहीं, तो स्प्रिंग क्या करता है ना, वो अपने ऊपर लोड सहन करता है ना। बाइक में भी होता है ऐसा ही। और भी सारी मशीनें होती हैं जिस पे लोड सहन कर सके, वहाँ स्प्रिंग का ही यूज करते हैं कि जिस पे लोड सहन कर सके, जो लोड सहन कर सके वो स्प्रिंग का ही यूज करते हैं। और इलास्टिक समझ में नहीं आया है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, आप लोग वहाँ से जाके पहले ELASTICITY का डिफिनीशन देख लीजिए, समझ लीजिए, अच्छे से उसमें समझाया गया है। क्योंकि स्प्रिंग भी इलास्टिक रूप में ही कार्य करता है, उसको वापस ओरिजिनल शेप में आने में मदद इलास्टिक ही करता है, ELASTICITY। आप उसको देख लीजिएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और मैं ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।